पहले ओवर में गिल्ली उड़ाई, लेकिन दूसरे ओवर में जमकर मार खाई। जी हाँ, पाकिस्तानी कप्तान शाहीन अफरीदी ने पहले टी ट्वेंटी मैच में newzealand के खिलाफ पहले ओवर में तो शानदार विकेट झटक लिया, वो भी एक बहुत बड़ा विकेट। लेकिन इसके बाद फिन एलन ने शाहीन अफरीदी के अगले ही यानी दूसरे ही ओवर में वो जबरदस्त कुटाई की कि शाहीन अफरीदी को मैदान पर ही रोना आ गया। उन्हें समझ में ही नहीं आ रहा था कि आखिर वो गेंद डाले तो डाले कहां, वो जो भी गेंद फेंकते उस पर फिन एलन बाउंड्री लगा देते। तो आज की वीडियो हमने उन दोनों ओवर की बात करेंगे जब शाहीन अफरीदी के अर्श से फर्श पर पहुंच गए। पहले ओवर की दूसरी गेंद पर शाहीन अफरीदी ने शानदार विकेट हासिल किया, वो भी बहुत बड़ा। उन्होंने ड्वेन कॉनवे को चलता किया, लेकिन वो अपने दूसरे ओवर यानी pakistan का तीसरा ओवर लेकर के आए तो फिन एलन ने धुआंधार कुटाई करनी शुरू कर दी। एक ओवर में ही 24 रन बना दिए। अगर हम शाहीन अफरीदी के इस दूसरे ओवर की बॉल दर बॉल देखें तो पहले ओवर में शानदार विकेट लेने के बाद शाहीन अफरीदी फुल कॉन्फिडेंस से भर करके आते हैं अपना दूसरा ओवर लेकर के, लेकिन सामने खड़े थे फिन एलन। शाहीन अफरीदी की पहली गेंद आई और उन्होंने आसमानी छक्का जड़ दिया। शाहीन अफरीदी भौचक्के रह गए। वो दौड़ते हुए आकर के अपनी दूसरी बॉल फेंकते हैं, लेकिन इस पर भी फिन एलन ने शानदार चौका लगा दिया। शाहीन अफरीदी को समझ में ही नहीं आया, उन्होंने गुस्से से भर करके तीसरी बॉल फेंकी, लेकिन इस पर भी फिन एलन ने जड़ दिया चौका। अब शाहीन अफरीदी चौकन्ने हो गए। तीन गेंद पर लगातार तीन बाउंड्री खाने के बाद उन्होंने चौथी गेंद फेंकी, लेकिन इस पर भी फिन एलन ने जड़ दिया एक और चौका, यानी चौकों की हैट्रिक लगा दी। शाहीन अफरीदी इस समय तक पूरी तरह से निराश हो चुके थे। उन्होंने किसी तरह से अपनी पांचवी बॉल फेंकी, लेकिन उस पर फिन एलन ने और जोरदार प्रहार करते हुए लगा दिया एक और छक्का। इस तरह से पहली पांच गेंदों पर ही शाहीन अफरीदी 24 रन लुटवा चुके थे और अब वो पूरी तरह से निराश हो चुके थे। किसी तरह से उन्होंने छठवीं बॉल फेंकी और उसको किसी तरह से डॉट कराने में सफल रहे, लेकिन तब तक उनका ओवर बहुत ही बड़ा महंगा साबित हो चुका था और ये pakistan का तीसरा ही ओवर था, तो इससे newzealand के बल्लेबाजों का कॉन्फिडेंस भी काफी हाई हो गया और साथ में पाकिस्तानी गेंदबाजों का जो कॉन्फिडेंस था वो कहीं ना कहीं डगमगा गए। यही वजह थी कि बाकी के गेंदबाजों ने भी जमकर अपनी कुटाई करवाई। भाई जिनका कप्तान ही कुटाई करवा रहा हो तो अन्य गेंदबाजों का तो कहना ही क्या। और इसी देखा दाखी में उनके स्टार गेंदबाज आमिर jamaal तक ने खूब सारे रन बनवाए और इस तरह से newzealand का जो टोटल रन था वो पहुंच गया 228 रन 20 ओवर में, और pakistan को इस मैच में होना क्या था, हार गया। वैसे भी शाहीन अफरीदी इस मैच में काफी महंगे साबित हुए। 4 ओवर में 46 रन कुटवाए शाहीन अफरीदी ने और विकेट हालांकि उनको 3 मिले, लेकिन कुल मिलाकर के विकेट किस काम के जब आपके गेंदबाज और आप सब मिलकर के रन इतने कुटवा चुके थे, बल्लेबाजों के पास करने के लिए काफी कुछ बचा भी नहीं था और pakistan सीधी सी बात है मैच गवा बैठा।